नमस्ते बच्चों, आज हम पाठ संख्या तीन खिलौने वाला कक्षा पाँच हिंदी सब्जेक्ट की ये पोएम पढ़ेंगे, खिलौने वाला। खिलौने वाला, देखिए बच्चों को सभी को खिलौने पसंद होते हैं और वो जब उनके घर के बाहर जब खिलौने वाला खिलौने बेचने आता है तो जब बच्चा अपनी माँ से किस प्रकार खिलौने दिलवाने की एक जिद सी पकड़ता है और बोलता है, पहले वो बताता है कि खिलौने वाले के पास क्या क्या है, फिर बताता है कि कौन कौन से खिलौने हैं उसके पास, फिर उसके बाद बताता है कि मेरे जो दोस्त हैं उन्होंने भी खिलौने लिए हैं, कौन कौन से उन्होंने खिलौने लिए हैं। फिर वो लास्ट में जाके जब उसकी माँ उसे पैसे दे देती है तब वो कहती है, कहता है कि माँ आप सोचिए मैं कौन सा खिलौना लूँगा। तो वो ये जो खिलौने हैं बच्चों के, वो खिलौने ना लेकर वो बोलता है कि मैं तलवार और धनुष बाण लूँगा, जिससे कि मैं जंगल में जाकर असुरों का वध कर सकूँ और रामचंद्र जैसा बन सकूँ। तो अब देखिए इसका कविता को हम पढ़ते हैं और इसके बारे में समझते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। वह देखो माँ आज खिलौने वाला फिर से आया है, कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है। हरा हरा तोता पिंजरे में, गेंद एक पैसे वाली, छोटी सी मोटर गाड़ी है, सर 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 चलने वाली। तो जैसे ही उसके घर के बाहर खिलौने वाला दिखता है तो तुरंत माँ के पास दौड़ता दौड़ता जाता है और बोलता है कि देखिए घर के पास खिलौने वाला आया है, और बोलता है कि उसके पास सुंदर सुंदर खिलौने हैं, जैसे कि हरा तोता जो कि पिंजरे में है, गेंद जो कि एक पैसे की है, मोटर गाड़ी कार जो होती है वो है, और सर सर चलने वाली मोटर गाड़ी है। आगे है, सीटी भी है कई तरह की, कई तरह के सुंदर खेल, चाबी भर देने से भक भक करती चलने वाली रेल। गुड़िया भी है बहु भल, बहुत भली सी, तो पहनिए का पहने कानों में बाली। तो वो बोलता है कि उसके पास सीटी भी है, जो कि सीटी भी है और कई तरह के खिलौने भी है, और जो रेल आती है वो चाबी से चलने वाली है, उसमें थोड़ी सी चाबी भर दो और फिर वो भक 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 करती हुई चलती है। ना सिर्फ खिलौने हैं, उसके पास एक प्यारी सी गुड़िया है जिसके कानों में बाली भी है।
छोटा सा टी सेट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली, छोटे छोटे धनुष बाण है, है छोटी छोटी तलवार, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर वह रहा पुकार। तो जब खिलौने लेते हैं उसमें एक टी सेट है जिसमें छोटे छोटे बर्तन हैं, बर्तनों में है लोटा और थाली, और उसके पास देखिए बच्चे छोटे छोटे होते हैं इसलिए खिलौने भी उनके पास छोटे छोटे हैं। छोटे छोटे धनुष बाण भी हैं, छोटी छोटी तलवार भी है, और वो जोर जोर से खिलौने वाला कह रहा है कि जो ले लो भैया खिलौने मेरे से आकर ले लो। मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है माँ से लेने को साड़ी। कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है। तो फिर वो कहता है कि जो उसके दोस्त होते हैं उसमें मुन्नू मुन्नू ने बोलता है कि गुड़िया ले ली, मोहन ने मोटर गाड़ी ले ली, और जो सरला है वो खिलौना नहीं लेना चाहती, वो एक बढ़िया सी साड़ी लेना चाहती है। और फिर माँ से पूछता है क्या जो खिलौने वाला है वो कभी साड़ी ला सकता है? और फिर अपने आप ही बोलती है कि जो साड़ी है वो कपड़े वाला लाता है। अम्मा तुमने तो ला कर के, अम्मा तुमने तो मुझे ला कर के मुझे दे दिए पैसे चार, कौन खिलौना लेता हूँ मैं, तुम भी मन में करो विचार। तुम सोचोगी मैं लूँगा तोता बिल्ली मोटर रेल, पर माँ यह मैं कभी ना लूँगा, ये तो बच्चों का खेल। तो जैसे ही भाई जब बच्चा कहता है कि मुझे भी खिलौने चाहिए, मेरे दोस्तों ने भी खिलौने ले लिए, तो माँ का दिल पिघल जाता है और माँ उसे चार पैसे लाकर दे देती है। जैसे ही बच्चे को पैसा मिलता है बोलता है कि माँ मैं कौन सा खिलौना लूँगा, तुम थोड़ा सोचो कि मैं कौन सा खिलौना ले सकता हूँ। तो बोलता है, ऑप्शन देता है अपनी माँ को, क्या मैं तोता लूँगा या बिल्ली लूँगा या मोटर लूँगा या रेलगाड़ी लूँगा। तो फिर बोलता है कि ये जो तोता बिल्ली मोटर रेलगाड़ी के जो खिलौने हैं वो तो बच्चों के खेल हैं, मैं इन्हें नहीं लूँगा। तो आप देखते हैं वो बच्चा क्या लेता है। तो बोलता है मैं तलवार खरीदूंगा माँ, या मैं लूँगा तीर कमान, जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान, तपस्वी यज्ञ करेंगे असुरों को मैं मार भगाऊंगा।
यूँ ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊँगा। तो वो कहता है कि मैं ये छोटे मोटे खिलौने नहीं लूँगा, मैं लूँगा एक बड़ी सी तलवार और तीर कमान लूँगा और फिर जंगल में जाके जो ताड़का है, असुर है, उनको मार गिराऊँगा और जो तपस्वी यज्ञ मुनि जो है उन्हें यज्ञ करने दूँगा और धीरे धीरे ऐसे ऐसे मैं रामचंद्र के समान बन जाऊँगा। देखिए एक छोटे से बच्चे की कितनी बड़ी सोच है। वो जो बुराई है संसार में उसको ख़त्म करना चाहता है। आगे है और फिर कहता है, यही रहूँगा कौशल्या मैं तुमको नहीं बनाऊँगा, तुम कह दोगी वन जाने को हँसते हँसते जाऊँगा, पर माँ बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊँगा, दिन भर घूमूँगा जंगल में लौट कहाँ पर आऊँगा, किससे लूँगा पैसे, रूठूँगा तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मनचाही चीज़ बना देगा। तो अब <clears throat> बच्चा सोच तो रहा है कि मैं तीर कमान लूँगा और तलवार लूँगा और जंगल में जाऊँगा, लेकिन वो कहता है कि जैसे जैसे मैं अगर जंगल में चला जाऊँगा तो जंगल में जो वो घूमेगा, अकेला रहेगा, फिर रात को वापस आएगा, अगर वो दुखी हो जाएगा तो उसे कौन मनाएगा, या फिर ये भी सोचता है कि वो उसे प्यार कौन करेगा जंगल में। तो वो बच्चा देखो एक तो रामचंद्र बनने की कोशिश कर सोचता है और दूसरी तरफ वो जो जंगल में कठिनाई है उनसे भी वह थोड़ा डरा सा महसूस होता है। तो वो बच्चा अपने पेरेंट्स की जो माँ है उसके साथ ही रहना चाहता है। तो बच्चे को खिलौना तो चाहिए और लेकिन उसे अपनी माँ के पास भी रहना है। तो ये जो कविता थी सुभद्रा कुमारी चौहान इस कहानी की लेखिका हैं। तो आप कवित्री, तो इस कवि कहानी की कहानी की नहीं कविता की कवित्री है सुभद्रा कुमारी चौहान। तो आपको कैसी ये कहानी लगी और आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको कौन सा खिलौना चाहिए अगर आपके घर के पास खिलौने वाला आता है तो। अगर ये वीडियो मेरे को अच्छी आपको अच्छी लगती है तो आप कमेंट करके बता सकते हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को लाइक कर सकते हो। धन्यवाद। आज हमने पेज नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन पढ़ा है। धन्यवाद।